आज सावन का पहला सुमवार है, ऐसे में हरिद्वार के कंखल में इस्थत दक्षेश्वर महादेव मंदिर में सुभह से लंबी रंबी का तारे देखनी को मिल रही है ये मंदिर अपने आप में अध्भुद और लोकिक है, मंदिर में शिवलेंग धर्ती लोक के साथ पाता लोक में भेस्तत है पराणिक मान्यताओं के अनुसार राजा दक्ष के आग्रह पर महादेव ने कहा था कि इस जगह भगवान शिव को दक्षेश्वर महादेव के नाम से पूझा जाएगा और सावन का पूरा महिना भूलेनात का अंखल इस जगह दक्षेश्वर में ही वास करेंगे और सुरुष्टी का संचालन करेंगे दक्षप्रजापती मंदिर का एक विशेश महत्व है, सावन के महिने में ये शिवजी की सुसुराल है इसका एक विशेश्व महत्व बढ़ जाता है कि चार मास के लिए ये अधिक मास के लाया जाता है जो हर चार साल बाद आता है तो ये अधिक मास इस बार सावन में पड़ा है तो इसका विशेश्व महत्व है कि जो शिवजी है वो इस महीने सावन के महीने कंखल अपनी ही नहीं होता, इसलिए दक्ष मंदे से ध्यारेद्वार है। भगवान का महत्वर तो हम भगवान नहीं बनाया हमें, तो अब यहां दर्शन करके इतने अच्छा लग रहा है यहां, दर्शन करके कि इसने शुरुष्टी को डिसिप्रीन में रखा है, सर्जन हार हैं, बिश्रोइ करने वाले हैं तो हैं जिता है, तो अच्छा लग रहा है, आखे लग रहा हैं। ग्रेल में कि कॽि को अजय रहें जा है, प्रवान कि अलग महत्वा और सब्स्राइब करने वेख दिया न 노istohl प्रजुन पड़जा उससे क्या होता है बहुते तरीके चथ्टर मास कर अथा पर्थम जो स्रावन अमास आथा है तभवान सभी पुझा करते हैं बहुते हैं, भांग चड़ाते हैं, अपनी अपनी मनुपामनाओं का नुसाथ, अपनी अपनी श्थिती का अनुसाथ भगवा कोई स्रिंगार करता है कोई किसी तरीके स्रिंगार करता है भगवान को अपने अने के तरीकों से मनाता है